नमस्कार, आइए दोस्तों जान लेते हैं आज के ताजा समाचार, मुख्य समाचार, हिंदी news headlines news के तहत मुख्य समाचारों में। दोस्तों यदि आपके पास राशन कार्ड है तो मोदी सरकार की तरफ से एक बहुत बड़ा अपडेट जारी किया गया है। जी हां दोस्तों, सोने चांदी की चमक पूरी तरीके से फीकी पड़ गई है, 250 रुपये सस्ता हो गया है सोना चांदी। मोदी कैबिनेट में 3 अहम बिल की दे सकती है जल्द मंजूरी, जल्द बनेगा मोटरसाइकिल पर कानून। जी हां दोस्तों, मौसम से जुड़ी हर खबर आपको बताएंगे और आपको बताएंगे पेट्रोल diesel के ताजा भाव क्या है। आपको बता दें कि किसान credit card के तर्ज पर मिलेंगे अब स्टूडेंट कार्ड, जल्द खरीद सकेंगे आप लैपटॉप। जी हां दोस्तों, व्हाट्सएप से भी आप कर सकते हैं म्यूचुअल फंड में निवेश। जी हां दोस्तों, इन सभी खबर को इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी बटन को जरूर से दबा दें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। जी हां दोस्तों, यदि आपके पास राशन कार्ड है तो मोदी सरकार की तरफ से एक बहुत बड़ा अपडेट जारी किया गया है। जी हां दोस्तों, सरकार का कहना है कि एक देश एक राशन कार्ड की ओर बढ़ रही है, जिससे लाभार्थी देश में कभी भी किसी भी राशन की दुकान से अपने हिस्से का राशन प्राप्त कर सकेंगे। सरकार ने कहा है कि एक राष्ट्र एक राशन कार्ड की ओर बढ़ने का निर्णय लिया गया है, जो सभी लाभार्थियों विशेष रूप से प्रवासियों को सुनिश्चित करेगा कि वे अपनी मनपसंद से किसी भी राशन की दुकान से देश भर में सार्वजनिक वितरण प्रणाली का उपयोग कर सकेंगे। सरकार ने कहा है कि यह कदम लाभार्थियों को स्वतंत्रता प्राप्त करेगा, क्योंकि वे किसी एक राशन की दुकान पर बंधे नहीं होंगे। राशन के मालिकों पर अपनी उनकी निर्भरता कम हो जाएगी, जिससे भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाया जा सकता है। इससे सबसे बड़ा लाभ लाभार्थियों के उनको होगा जो प्रवासी मजदूर होंगे, जो बेहतर रोजगार के अवसर तलाशने के लिए दूसरे राज्यों में जाते होंगे और वे अपनी खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित नहीं कर पा रहे होंगे। आपको बता दें कि पीडीएस प्रणाली का एकीकृत प्रबंधक जो है आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, झारखंड, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना और त्रिपुरा में पहले लागू हो चुका है, जिससे एक लाभार्थी राज्य के किसी भी जिले में अपने हिस्से का खाद्य प्राप्त कर सकता है और अन्य राज्यों में भी यह आश्वासन दिया गया है कि जल्दी से इसे लागू कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि सरकार ने कहा है कि खाद्य और सार्वजनिक वितरण प्रणाली one nation one ration card के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए युद्ध स्तर पर अभी काम जारी है। 2 महीने से तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के लाभार्थी पीडीएस की दुकानों का उपयोग कर पाएंगे। विभाग का उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि इसे समयबद्ध तरीके से राष्ट्रीय स्तर पर लागू किया जाए। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि सोना चांदी की चमक पूरी तरीके से फीकी पड़ गई है, 250 रुपए सस्ता हो गया है सोना चांदी। जी हां दोस्तों, कमजोर वैश्विक रुख के बीच सटोरियों को सौदा घटाने के वायदे कारोबार में चांदी 237 रुपए से टूट करके 37,625 रुपए प्रति किलो आ गया है। और वहीं कमोडिटी एक्सचेंज में जुलाई महीने में डिलीवरी वाली जो चांदी है वो 237 रुपए यानी 0.63% गिर करके 37,625 रुपए प्रति किलो पर रह गई है। आपको बता दें कि सितंबर महीने में डिलीवरी वाली जो चांदी होगी वो 248 रुपए यानी कि 0.65 रुपए प्रति घट करके 38,146 रुपए प्रति किलो रह जाएगी। आपको बता दें कि चांदी के अलावा बाजार में सोने की कीमत 254 रुपए टूट करके 34,133 रुपए प्रति 10 ग्राम तक पहुंच चुका है। मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज में अगस्त महीने में डिलीवरी के लिए सोने का भाव 254 रुपए यानी कि 0.74% की गिरावट के साथ 34,133 रुपए प्रति 10 ग्राम किलो तक पहुंच जाएगा। आपको बता दें कि अक्टूबर महीने में डिलीवरी के लिए सोने की जो कीमत होगी वो 277 रुपए यानी कि 0.8% की गिरावट के साथ 34,318 रुपए प्रति 10 ग्राम तक पहुंच जाएगा। वैश्विक स्तर पर न्यूयॉर्क में सोना 0.54% की गिरावट के साथ $1,407.70 औसत रहा है। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि दोस्तों किसान credit card के तर्ज पर मिलेंगे स्टूडेंट कार्ड, खरीद सकेंगे आप लैपटॉप। जी हां दोस्तों, यह खबर है बिहार सरकार की। यदि दोस्तों आप बिहार में रहते हैं तो आपके लिए खबर जानना बहुत जरूरी हो जाता है। जी हां दोस्तों, बिहार सरकार किसान credit card की तर्ज पर छात्रों को स्टूडेंट credit card देने की योजना बना रही है, जिसके मदद से वे लैपटॉप भी खरीद सकेंगे और साथ ही उन्हें पढ़ाई के दौरान पैसे की बाधा नहीं रहेगी। वे कार्ड मिनी एजुकेशन लोन के तहत काम करेंगे। राज्य सरकार स्टूडेंट credit card योजना के तहत अब छात्रों को लैपटॉप देने की योजना बना रही है। शिक्षा विभाग के एक अधिकारी ने बताया है कि स्टूडेंट credit card से करीबन 50,000 छात्रों को लैपटॉप की देने की तैयारी हो रही है। उन्होंने कहा है कि स्टूडेंट credit card स्कीम के तहत लैपटॉप देने का नया प्रावधान किया गया है। सरकार छात्र छात्राओं को एजुकेशन लोन के रूप में स्टूडेंट credit card के तहत यह ऋण उपलब्ध कराएगी। इस ऋण के प्रति छात्र की दिलचस्पी दिन प्रतिदिन बढ़ती जाएगी, जिसमें से छात्र छात्राओं को कॉलेज फीस और छात्रावास के खर्च के साथ उनकी सुविधाएं यह मिलेगी। आपको बता दें कि लैपटॉप के लिए स्टूडेंट credit card से ऋण की स्वीकृति तकनीकी, मेडिकल और IT के विद्यार्थियों को भी दी जाएगी। छात्र लैपटॉप के लिए अधिकतम 50,000 रुपए इसके तहत वो निकाल सकेंगे। जी हां दोस्तों, इसके बाद शिक्षा विभाग के इस मामले में यह प्रस्ताव तैयार कर दिया है और जल्द ही मंत्रिमंडल की बैठक में इसे मंजूरी दे दी जाएगी। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि मोदी कैबिनेट ने 3 अहम बिल की मंजूरी हो सकती है, जल्द बनेगा मोटर व्हीकल के लिए कानून। जी हां दोस्तों, मोदी कैबिनेट ने 3 अहम बिल की मंजूरी दे दी है, जिसमें से व्हीकल अपार्टमेंट बिल और कंज्यूमर प्रोटेक्शन बिल और NIA apartment bill होगा इसमें शामिल। आपको बता दें कि मोटर व्हीकल अपार्टमेंट बिल को सड़क हादसों पर लगाम लगाने के मकसद से लाया गया है। देश में सड़क हादसों को लगातार इजाफा हो रहा है। इस बिल के तहत ट्रैफिक रूल तोड़ने पर ज्यादा जुर्माना, ट्रैफिक नियम का पालन हो इसके लिए ज्यादा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल, ड्राइविंग लाइसेंस के नियमों में बदलाव जैसी सुविधाएं इसमें शामिल की गई हैं। मोटर व्हीकल अपार्टमेंट बिल देश में रोड एक्सीडेंट कम करने के मकसद से सरकार नियमों का उल्लंघन करने का भारी भरकम जुर्माना देना या तकनीकी या डिजिटल की मदद से अहम पहलुओं में सुधार लाना, जैसे ड्राइविंग लाइसेंस बनाना, रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया वगैरह, इस सब के जरिए भ्रष्टाचार पर नकेल कसा जा सकता है। आपको बता दें कि सरकार कैबिनेट से मंजूर बिल को जारी मानसून सत्र में पेश करेगा, जिसके तहत जब मोदी सरकार पहली बार सत्ता में आई थी तब इस बिलों को संसद में पेश किया गया था, लेकिन पर्याप्त संख्या बल नहीं होने की वजह से सरकार इसे पारित नहीं कर पाए थे।
इससे ज्यादा महत्वपूर्ण मोटर व्हीकल अपार्टमेंट एक्ट था। अब सरकार नए सिरे से तीनों बिल को संसद में पेश करेगी। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि पश्चिम और पूर्व में बारिश, उत्तर भारत में गर्मी का प्रकोप जारी रहेगा। जी हां दोस्तों, मानसून के गुजरात पहुंचने के साथ ही सौराष्ट्र और दक्षिण गुजरात में मूसलाधार बारिश हुई है। राज्य आपात अभियान केंद्र के बारे में यह जानकारी दी है। आपको बता दें कि राज्य के अन्य जिलों में भी बारिश हुई है। अगले 48 घंटों में 25 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश होने की संभावना बताई जा रही है। 148 अन्य तालुका में भी बारिश होने की संभावना बताई जा रही है। वहीं बात करें देश के पश्चिम और पूर्व भाग में तो कई इलाकों में बारिश हुई है, लेकिन उत्तर इलाकों में गर्मी का प्रकोप अभी भी जारी है। मानसून गुजरात पहुंचने के साथ ही इसके सौराष्ट्र और दक्षिणी इलाके के साथ कुछ हिस्सों में बारिश हुई है और कई इलाकों में भी बारिश दर्ज की गई है। इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर ने यह जानकारी दी है कि मानसून विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि मुंबई में बारिश का जोरदार असर नहीं दिखा गया है। अंधेरी और सांताक्रूज जैसे इलाकों में बूंदाबांदी की संभावना बताई जा रही है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि बिहार की राजधानी पटना के सहित अन्य राज्यों में कई इलाकों में 24 घंटे के अंदर भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि व्हाट्सएप से भी कर सकते हैं म्यूचुअल फंड में निवेश। जी हां दोस्तों, म्यूचुअल फंड पिछले कुछ समय से निवेश के लिए बेहतर ऑप्शन माना जाने लगा है। निवेश पर अच्छे रिटर्न के साथ लंबी अवधि में मोटा कमाई के लिए लोग इसे निवेश कर रहे हैं। हालांकि अभी तक इसमें निवेश को लेकर के कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ है। म्यूचुअल फंड कंपनी के बजाज लोन सीधे निवेश का रास्ता तलाशते हैं। अब उनकी यह समस्या व्हाट्सएप से दूर हो जाएगी। म्यूचुअल फंड में अब व्हाट्सएप के निवेश से किया जा सकता है। कुछ फंड हाउस यह सुविधा दे रही है और साथ ही कुछ इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म पर भी यह सुविधा उपलब्ध कराई गई है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि कौन सी और क्या प्रक्रिया है, इसके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप जाकर के वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि पेट्रोल diesel के ताजा भाव आज क्या हुए हैं। जी हां दोस्तों, पेट्रोल और diesel के दाम में उतार चढ़ाव लगातार दर्ज किए जा रहे हैं, जिसमें से देश की राजधानी दिल्ली में 2 दिनों में पेट्रोल 12 पैसे महंगा हो गया है। वहीं diesel का दाम बात करें तो 11 पैसे महंगा हो गया है। इसके तहत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में हालांकि कच्चे तेल के भाव में लगातार दूसरे दिन गर्मी रही है, लेकिन ब्रेंट क्रूड का दाम $65 प्रति बैरल के ऊपर ही बना हुआ है। वैसे बात करें पेट्रोल और diesel की कीमतों में भी जीएसटी के दायरे में लाने की चर्चा किए जा रहे हैं। इसके आने के बाद दिनों में पेट्रोल diesel के दाम में गिरावट दर्ज की जाएगी। इस दूसरी तरफ बात करें तो ईरान और अमेरिका के बीच टेंशन कम होने से अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल का भाव स्थित रहा है, जिसमें से धीरे धीरे इसकी गिरावट भी दर्ज की गई है। पिछले दिनों युद्ध के आशंका के चलते कच्चे तेल की कीमतें दिन प्रतिदिन बढ़ी है। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि सभी के लिए घर के सपने को पूरा करने के लिए मोदी सरकार कोई कसर नहीं छोड़ रही है। प्रधानमंत्री narendra modi ने ट्वीट करके कहा है कि 4 साल पहले आज ही के दिन हमने भारत में शहरी परिदृश्य के बदलाव के मकसद से पीएम आवास योजना की शुरुआत की गई थी। बुनियादी ढांचे की पहल से न सिर्फ शहरी विकास का एक नया उदाहरण पेश किया गया है, बल्कि करोड़ों लोगों के जीवन को भी बदला गया है। उन्होंने कहा है कि इस पहलों के रिकॉर्ड निवेश, रफ्तार, प्रौद्योगिकी का उपयोग और सार्वजनिक भागीदारी देखी गई है। उन्होंने कहा है कि शहरी बुनियादी ढांचे को और बेहतर बनाने के लिए सरकार का इसे और आगे ले जाने का रवैया है और इस लक्ष्य का पीछा करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी, जो करोड़ों लोगों की आकांक्षाओं को पंखा देगा। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत परियोजनाओं के निर्माण के लिए कुल 4.83 लाख करोड़ रुपए का निवेश किया गया है, जिसमें से प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट करके कहा है कि केंद्र ने 1.26 लाख करोड़ रुपए की सहायता स्वीकृति की है। योजना के तहत 26 लाख घरों को पूरा किया गया है और 81 लाख को निर्माण के लिए मंजूरी दे दी गई है और नई तकनीकी का इस्तेमाल के साथ 13 लाख घरों का और निर्माण करना अभी बाकी है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री आवास योजना के अपनी पूर्ववर्ती जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय शहरी नवीनीकरण मिशन पर भी भारी सफलता दर्ज की गई है और इससे स्मार्ट शहर के पहल के तहत सरकार ने 72 शहरों के नागरिक अनुकूल बुनियादी ढांचे को बढ़ावा दिया है। इसमें 72 शहरों को 897 परियोजनाएं शामिल हैं। इसके अलावा 95 शहरों में 1896 परियोजनाओं को क्रियान्वयन के लिए अभी तैयार किया गया है।